देश के सबसे चर्चित दलाली कांडों में शुमार बफर स्तूप दलाली कांड का जिकर एक बार फिर गुंजा है इस बार Republic TV की investigative team ने बफर स्थोप मामले में स्वीडन के पूर्व Chief Investigator Stan Lynn Storm की बाचीत के वीडियो टेप जारी करते हुए बफर स्थोप मामले में पूर्व PM राजीव गांधी पर तोपों की डील में दलाली के आरोप सामने आए हैं हाला कि आपको बता दे कि बफर्स्तोब दलाली मामले में CBI जांच की रिपोर्ट के आदार पर दिल्ली हाई कोट ने राजीव गांधी को वर्ज 2004 में क्लीन चिट दे दी थी इतने सालों बाद फिर रिपब्लिक टीवी की इंवेस्टिगेटिव टीम ने इस खुलासी से बफर्स्तोब दलाली का मामला सुर्खियों में आ गया है 31 साल पुराने इस मामले में कॉंग्रेस सकते में है तो भाजपा को मुख्य विपक्षी कॉंग्रेस पर हमला करने का मौका मिल गया है रिपब्लिक टीवी की इंवेस्टिगेटिव स्टोरी टीम ने बफर्स्तोब दलाली मामले में पूर्व चीफ इंवेस्टिगेटर स्टेन लिंस्ट्रोम से बातचीत की है इस बातचीत के टेप में दावा किया गया है कि बफर्स्तोब दलाली मामले में पूर्व पीम राजीव गांदी को पूरी जानकारी थी और डील के खेल में हुई दलाली की भी जानकारी थी उन्होंने टेप में यह भी दावा किया है कि पूर्व पीम ने स्वीडन पीम से एक फ्लाइट में इस बारे में चर्चा भी की थी इन्वेस्टिगेटर का दावा है कि बफर्स तोब दलाली मामले में दलाली की रगम 64 करोड रुपे से भी अधिक रखी गई थी भारत सरकार ने भारतिय सेना के लिए 1986 में स्वीडन के बफर्स तोब खरीदी थी तब 410 तोब भारतिय सेना में आई थी बफर्स तोब दलाली मामले में इटली के कारोबारी ओवित्यो कोची की भूमी का रही डील के लिए इसे बड़ी दलाली मिली तब कॉंग्रेस नेता फिर कॉंग्रेस छोड़ कर जनता दल में गए वीपी सिंग ने राजीव गांदी पर तोबो की डील में दलाली खाने के आरोप लगा कर कॉंग्रेस सरकार को कटगरे में खड़ा कर दिया इस मुद्धे को लेकर वीपी सिंग में मुख्य विपक्षी दलो ने कॉंग्रेस सरकार और पीम राजीव गांदी को घेरा जिसके बाद लोकसबा चुनाओं में कॉंग्रेस की हार हुई बफरस्तोप दराले मुद्दे के चलते वीपी सिंग देश के परधान मंतरी बने बाद में इस मामले की जांच CBI को दे दी गई हाला कि 2004 में CBI रिपोर्ट के आधार पर दिल्ली हाई कोट ने राजीव गांदी को क्लीन चिट दे दी थी और भी खबरों के लिए जूड़े रहे हमारे साथ और हमें सबस्क्राइब जरूर करें